अगर जीवन में सफलता प्राप्त करना है तो अपने मेहनत पर विश्वास कीजिए। देखिए, आज है दो मई और आज की वीडियो में टोटल दस मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर हम चर्चा करेंगे, जो कि आपकी सभी आगामी परीक्षाओं के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो शुरू से लास्ट तक वीडियो में रह रही है और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप इसकी PDF फाइल जो है इसको भी डाउनलोड कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और हमारे Teligram Cannel पे दोनों जगहों पे आपको इस वीडियो के PDF मिल जाएगी। और एक जो लोग हैं वो चैनल को Subscribe जरूर करेंगे, साथ में बेल आइकन प्रेस कर देंगे ताकि आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको ऑटोमेटिक मिल जाए और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, आज का हमारा पहला प्रश्न है कि हाल ही में किसे शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में नामित किया गया है। तो देखिए, अभी हाल ही में अंशुल स्वामी को जो है शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में नामित किया गया है। और आपको बता दूं जो आपके अंशुल स्वामी हैं, देखिए इन्होंने इस पद पर सुबीर कुमार गुप्ता का जगह लिया है, यानी कि शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक के इससे पहले जो है एमडी कौन थे, सुबीर कुमार गुप्ता। अब इनकी जगह पे अंशुल स्वामी आ गए हैं। लेकिन एक चीज़ और है, देखिए एक चीज़ और अभी हाल ही में सुनने को मिला है कि जो आपके सुबीर कुमार गुप्ता हैं ये अब जो है शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक में जो है निदेशक मंडल के सलाहकार के रूप में काम करेंगे, तो इसको याद रखिएगा। और अगला प्रश्न है कि अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस, जिसको हम लेबर डे या फिर मजदूर दिवस कहते हैं, या फिर इसको जो है मे डे भी कहते हैं, ठीक है, तो ये कब मनाया जाता है, तो देखिए इसको हम एक मई को सेलिब्रेट करते हैं। देखिए जो अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस है इसकी स्थापना अठारह सौ नवासी में समाजवादी समूहों और ट्रेड यूनियनों के अंतर्राष्ट्रीय संघ के द्वारा अठारह सौ छियासी में शिकागो में हुए हेमार्केट दंगों की याद और जिनकी जाने गई उनके सम्मान में की गई थी। देखिए इसका थीम जो है वो अभी क्लियर नहीं है, अभी थोड़ा सा मैं न्यूज़पेपर में आज देखूंगा उसको, तो इसकी थीम मैं आपको कल बताऊंगा। अभी याद रखिएगा एक मई को हम अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस यानी कि इंटरनेशनल लेबर डे या फिर मजदूर दिवस या फिर मे डे इसको भी कहते हैं, ठीक है, तो मे डे जो है मनाया गया। अगला है कि हाल ही में किसने भारत सरकार के मिशन कर्मयोगी का समर्थन करने के लिए सैंतालीस मिलियन अमेरिकी डॉलर की परियोजनाओं की मंजूरी दी। तो देखिए विश्व बैंक ने भी हाल ही में सैंतालीस मिलियन अमेरिकी डॉलर की परियोजनाओं को मंजूरी दी है भारत सरकार के मिशन कर्मयोगी का समर्थन करने के लिए। देखिए जो मिशन कर्मयोगी सिविल सेवा क्षमता निर्माण के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम है, यानी कि mission Karmayogi a national programme to build civil services capacity है, इसका समर्थन करने के लिए ये जो भारी भरकम अमाउंट है सैंतालीस मिलियन अमेरिकी डॉलर का, तो इसकी परियोजनाओं को अभी हाल ही में विश्व बैंक ने मंजूरी दी है। और ये परियोजना विश्व बैंक के अत्यधिक गरीबों को गरीबी को समाप्त करने और साझा समृद्धि के निर्माण के दोहरे लक्ष्यों के साथ भी जुड़ी हुई है।
चौथा प्रश्न है कि हाल ही में गूगल ने युवाओं और महिला उद्यमियों को डिजिटल अर्थव्यवस्था का लाभ पहुँचाने के लिए किस राज्य सरकार के साथ एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो देखिए अभी हाल ही में गूगल ने जो है तेलंगाना के एक साथ एक समझौता किया है युवाओं और महिला उद्यमियों को डिजिटल अर्थव्यवस्था का लाभ पहुँचाने के लिए। और आपको बता दूँ, ये जो समझौता हुआ है इसके अनुसार गूगल क्या करेगा, युवाओं को गूगल करियर प्रमाण पत्र छात्रवृत्ति प्रदान करने के लिए तेलंगाना सरकार के साथ मिलकर सहयोग करेगा ताकि उन्हें डिजिटल प्रतिभा की मांग के लिए नौकरी के लिए तैयार किया जा सके। और देखिए तेलंगाना की बात करें तो तेलंगाना के जो आईटी और उद्योग मंत्री हैं, इनका नाम है के टी राम। तो के टी राम ने अभी हाल ही में गूगल के साथ इस समझौते पर हस्ताक्षर किया है। और देखिए तेलंगाना के मुख्यमंत्री का नाम तो आपको पता है के चंद्रशेखर राव, और गूगल के सीईओ हैं वर्तमान में कौन, सुंदर पिचाई। और देखिए गूगल इंडिया के भारत के प्रमुख कौन है, और इनका नाम है संजय गुप्ता। ये जो है गूगल इंडिया के भारत के चीफ और उपाध्यक्ष हैं। अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस बैंक ने वरिष्ठ नागरिकों के लिए एक नया फीचर बाब वर्ल्ड गोल्ड लॉन्च किया? तो देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा जो है इसने भी हाल ही में वरिष्ठ नागरिकों के लिए यानी जो सीनियर सिटीजन्स हैं उनके लिए एक नया फीचर बाब वर्ल्ड गोल्ड लॉन्च किया है। देखिए जो बाब वर्ल्ड गोल्ड है इसको विशेष रूप से वरिष्ठ नागरिकों यानी कि जो 60 साल से ऊपर के लोग हैं या फिर उससे अधिक हैं, ठीक है, उन सभी के लिए अनुकूलित किया गया है। देखिए बैंक ऑफ बड़ौदा के बारे में चार चीज़ याद रखिएगा। पहला ये कि इसकी स्थापना 20 जुलाई 1908 को हुई थी, मुख्यालय इसका है बड़ोदरा गुजरात में, और एमडी और सीईओ के हैं संजीव चड्डा। और बैंक ऑफ बड़ौदा की टैगलाइन है भारत का अंतर्राष्ट्रीय बैंक। और अगला प्रश्न है कि इंडिया फार्मा अवार्ड्स 2022 में Indian pharma leader of the year का पुरस्कार किसको दिया गया? तो देखिए जो Indian pharma leader of the year का पुरस्कार है ये सिप्ला लिमिटेड को दिया गया है। और इसके अलावा देखिए कुछ और भी पुरस्कार दिए गए हैं। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं, देखिए अभी हाल ही में जो है इंडिया फार्मा अवार्ड 2022 और इंडियन मेडिकल डिवाइस अवार्ड 2022 रसायन और उर्वरक मंत्रालय के राज्य मंत्री भगवान खूबा द्वारा जो है बांटे गए। तो इन पुरस्कारों में कौन-कौन सी श्रेणियां हैं मैं आपको पूरा डिटेल में बताऊंगा। देखिए सबसे पहले बता दूं ये पुरस्कार जो आपका वितरित किया गया हाल ही में ये इंडिया फार्मा और इंडियन मेडिकल डिवाइस 2022 के सातवें संस्करण के दौरान दिया गया है, जिसका आयोजन federation of Indian chambers of commerce and industry यानी कि फिक्की और फार्मास्यूटिकल विभाग के द्वारा दिया गया था। तो इसमें कौन-कौन सी श्रेणी में कौन-कौन सा अवार्ड किसने जीता है, तो देखिए Indian pharma leader of the year का अवार्ड सिप्ला लिमिटेड को मिला है और India pharma innovation of the year का पुरस्कार ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल लिमिटेड को दिया गया है और इंडियन फार्मा फार्मुलेशन का पुरस्कार माइक्रो लैब्स लिमिटेड को मिला है और Indian pharma C S R of the year का पुरस्कार Zydus life sciences private limited को मिला है। और देखिए India medical device leader of the year का पुरस्कार पॉली मोदी केयर मोदी क्योर लिमिटेड को मिला है। और India medical device company of the year का पुरस्कार जो है ये आपका Trivitron health care private limited को मिला है। और India medical device MSME यानी कि micro small and medium enterprise of the year का पुरस्कार Nice Neotech medical systems private limited को मिला है। और Indian medical device startup of the year का पुरस्कार वेंगार्ड डायग्नोस्टिक्स प्राइवेट लिमिटेड को मिला है। और देखिए Indian medical device innovation of the year का पुरस्कार जो है ये Meril life sciences private limited को मिला है। तो ये था आपका इंडिया फार्मा अवार्ड, इसको याद रखिएगा। अगला है कि स्पेशल 301 रिपोर्ट जो हाल ही में खबरों में थी ये किसके द्वारा जारी की गई है? तो देखिए अमेरिका ने भी हाल ही में स्पेशल 301 रिपोर्ट जारी की थी और अमेरिका के व्यापार प्रतिनिधि ने अमेरिकी व्यापार भागीदारियों की सुरक्षा और बौद्धिक संपदा अधिकारों के प्रवर्तन की प्रभावशीलता पर जो है ये रिपोर्ट जारी की थी। इसका नाम है स्पेशल 301 रिपोर्ट। और अमेरिका की बात करें तो देखिए अमेरिका जो है इसका नाम क्या है? यूएसए यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, यानी कि नाम से ही लग रहा है कि ये कई सारे स्टेट्स का जो है एक यूनियन है, ठीक है। देखिए अमेरिका में कुल 50 स्टेट हैं, कितने हैं? 50 हैं, इसको याद रखिएगा। तो 50 राज्यों का एक संघ है अमेरिका। तो अमेरिका जो है इसके देखिए प्रेसिडेंट कौन है? जो बिडेन है। कैपिटल है वाशिंगटन डीसी, पॉपुलेशन है बत्तीस दशमलव नौ पाँच करोड़ और यहाँ की मुद्रा है यूएस डॉलर, सबको पता है। अगला है कि कौन सी संस्था त्रैमासिक रोजगार सर्वेक्षण जारी करती है? देखिए जो आपका श्रम और रोजगार मंत्रालय है ये त्रैमासिक रोजगार सर्वेक्षण जारी करती है। त्रैमासिक मतलब तीन महीने में एक बार रोजगार सर्वेक्षण जारी करती है, जिसको एम्प्लॉयमेंट सर्वे कहते हैं, ठीक है। और ये जो रोजगार सर्वेक्षण रिपोर्ट है इसके अनुसार पता चला है कि जो अक्टूबर से दिसंबर 2021 का तिमाही था इसमें नौ चयनित क्षेत्रों के 10 या अधिक श्रमिकों वाली फर्मों में 4 लाख से अधिक नौकरियां पैदा हुई। और अगला है कि हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस देश में एक नया भारतीय दूतावास खोलने को मंजूरी दी है? तो देखिए अब तक लिथुआनिया में भारत का कोई भी राजदूत दूतावास नहीं था, तो वहाँ पर एक नया दूतावास बनने जा रहा है। लेकिन आपको बता दूं लिथुआनिया जो है ये बाल्टिक क्षेत्र का ऐसा पहला देश था जिसने 2008 में भारत में अपना दूतावास खोला था। मतलब भारत ने अब तक नहीं खोला, लेकिन इसने यानी कि लिथुआनिया ने भारत में 2008 में अपना दूतावास बनाया था। और इसी के साथ जो है बाल्टिक क्षेत्र में भारत का पहला पूर्ण दूतावास होगा लिथुआनिया में जो बनने वाला दूतावास है। देखिए लिथुआनिया जो है इसकी कैपिटल है विलनस और करेंसी है यूरो। प्रेसिडेंट यहाँ के हैं गिटानस नासेडा और पॉपुलेशन है यहाँ की सत्ताईस दशमलव नौ लाख, ऑफिशियल लैंग्वेज है यहाँ की लिथुआनियन। अगला प्रश्न कि हाल ही में किस तिथि को आयुष्मान भारत दिवस मनाया गया? तो देखिए आयुष्मान भारत दिवस को हम 30 अप्रैल को सेलिब्रेट करते हैं और इस योजना को अप्रैल 2018 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा शुरू किया गया था। देखिए स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के अनुसार आयुष्मान भारत योजना ने अब तक पचहत्तर हज़ार पाँच सौ बत्तीस आयुष्मान भारत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्रों को शुरू किया है और इसने 2022 तक 5 लाख स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र स्थापित करने का लक्ष्य रखा है। तो ये डिटेल्स है आयुष्मान भारत दिवस के बारे में, याद रखिएगा 30 अप्रैल को उसको हम सेलिब्रेट करते हैं। देखिए जो लोग इंतजार कर रहे थे कि जो अप्रैल महीना है इसका मंथली Current Affairs कब आएगा, तो देखिए इसका पार्ट वन अपलोड हो चुका है। पार्ट वन को आप देख डालिए, पार्ट टू भी आज शाम तक शायद अपलोड हो जाए। तो अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन पे। कितने लोग चाहते हैं कि आज पार्ट टू अपलोड हो जाए, कमेंट बॉक्स में बताएं। देखिए आज का पहला प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में किसे विटली गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया, बताइए। अगला कि हाल ही में किस भारतीय को online lending platform Indifi technologies का सलाहकार बनाया गया, बताइए। और तीसरा कि migration migration tracking system app विकसित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बन गया, बताइए। और चौथा है कि अंतर्राष्ट्रीय जैज दिवस 2022 कब मनाया गया, बताइए। पांचवा कि हाल ही में किसे बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट का पुरस्कार मिला, बताइए। और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी प्रश्नों के सही उत्तरों की। देखिए का पहला प्रश्न था कि अंतर्राष्ट्रीय नृत्य दिवस कब मनाया गया, तो ये मनाया गया 29 अप्रैल को। और दूसरा था कि किस व्यक्ति को दूसरी बार राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है, तो देखिए व्यक्ति आपके विजय सांपला जी हैं। और तीसरा था कि हाल ही में एल एन टी ने हरित हाइड्रोजन प्रौद्योगिकी विकसित करने के लिए किस आई I T के साथ समझौता किया है, तो देखिए ये समझौता किया है एल एन टी ने आई I T Bombay के साथ। चौथा था कि हाल ही में किस देश ने पोलैंड और बुल्गारिया को रूबल में भुगतान करने की विफलता के कारण गैस की आपूर्ति रोक दी है, तो देखिए रूस ने कहा पोलैंड और बुल्गारिया को कि भैया देखो हमारा जो मुद्रा है रूबल है, हमको डॉलर में पैसा नहीं चाहिए, रूबल लाओ और तेल ले जाओ, गैस ले जाओ, ठीक है। अगला कि not just a night watchman my innings in a B C C I नामक पुस्तक को किसने लिखा है, तो देखिए इस पुस्तक के लेखक हैं विनोद राय। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद, जय भारत।